नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैं बात करूंगी कुछ ऐसे आउटडोर इंडोर प्लांट्स जिनको हम कटिंग से कभी भी लगा सकते हैं और जिनका रिज़ल्ट बिल्कुल पक्का मिलता है। जिसमें पहला पौधा है वंडरिंग जू। ये वंडरिंग जू की एक नई वैरायटी है जो बहुत सुंदर लगती है। इसमें और उसमें बस कलर का ही डिफरेंस है, बाकी दोनों को कटिंग से हम आसानी से उगा सकते हैं। आपके पास अगर एक प्लांट है उसी से आप बहुत सारे इसके पौधे बना सकते हैं। इसी में भी बिल्कुल उसी की तरह से जड़ें निकली रहती हैं देखिए, और आराम से इसकी छोटी सी कटिंग लेकर हम इस तरह से ही बिल्कुल बढ़िया बास्केट तैयार कर सकते हैं। जो दूसरा वाला कलर है इसकी भी देखिए इसी तरह से पत्तियाँ होती है, बस कलर ही अलग है। और इसको मैंने ये कटिंग से बनाई है दो महीने पहले बास्केट, देखिए कितने अच्छे से ग्रोथ हो रही है। तो इस पौधे को कटिंग से लगाना बहुत आसान है और कभी भी इसकी कटिंग चल जाती है। दूसरा पौधा है स्वीट पोटैटो वाइन, इसको भी कटिंग से बहुत आराम से हम लगा सकते हैं। और ये पौधा भी मैंने अभी एक एक डेढ़ महीने पहले कटिंग से ही लगाया है अपने दूसरे वाले पौधे से। और देखिए जितनी भी कटिंग लगाई थी सभी में ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो स्वीट पोटैटो वाइन की या तो पर्पल वाली आपके पास हो या फिर ये दोनों ही आप कटिंग से लगा सकते हैं और बहुत अच्छे से ये कटिंग से ग्रो हो जाती है। कभी भी आप इसकी कटिंग लगाओ, आराम से एक हफ्ते में आपका सुंदर प्लांट तैयार हो जाएगा। इसमें नीचे का पत्ता ख़राब हो गया, इसको मैं हटा दूंगी। बारिश अभी बहुत हुई थी तो उसकी वजह से, वैसे जितनी भी कटिंग्स हम लगाते हैं उनको बारिश से हमें बचा के रखना चाहिए। तो ये नीचे ही मैंने रख रखी हैं उतार के, क्योंकि ज़्यादा बारिश से भी कटिंग गल जाती हैं। अगला जो पौधा है जो कटिंग से बहुत आराम से ग्रो हो जाता है वो है फिटूनिया। फिटूनिया का ये प्लांट देखिए बास्केट में लगा हुआ है और पूरी बास्केट भर रही है। इस तरह से हम एक गमला भी तैयार कर सकते हैं, बस हमें थोड़ी ज़्यादा कटिंग लगानी होंगी। हम एक गमले में कम से कम सात आठ कटिंग लगा देंगे छोटी-छोटी, और कुछ दिन में वो इसी तरह से बिल्कुल भर जाएंगी। ये पौधा बहुत आराम से कटिंग से चलता है और छोटी सी कटिंग इसकी चल जाती है। अच्छी लाइट चाहिए इसको, पानी कम चाहिए और ऐसी जगह पर रखना है जहाँ धूप ना आए। हल्की फुल्की सी धूप आती है एक आध घंटा, बस ऐसी ही जगह पर इसको आप रखिए। ये है बटरफ्लाई प्लांट जो बहुत आराम से कटिंग से चल जाता है। इसमें नीचे से ही ये पौधे निकलते हैं तो आराम से इसको निकाल के हम अलग करके लगा सकते हैं। हर एक पत्ती के नीचे एक छोटा सा बल्ब होता है, उसको निकाल के आप किसी भी गमले में लगाकर इसके ढेर सारे पौधे बना सकते हैं और ये बहुत सुंदर लगता है, इसके फूल भी बहुत अच्छे होते हैं। एक बहुत ही सुंदर पौधा है बेबी सन रोज़, जिसको हम कटिंग से लगा सकते हैं। छोटे-छोटे इसके फूल होते हैं। इसकी कटिंग भी मैंने अभी लगाई थी कुछ दिन पहले और ये अच्छे से ग्रो हो गई है। इसके अलावा ये एक बहुत ही सुंदर हैंगिंग प्लांट है जिसका नाम है क्रीपिंग चार्ली। इसको भी हम कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं और इसके बहुत ही बढ़िया हमारे प्लांट तैयार हो जाएंगे। हम चाहें इसको बास्केट में लगाएं, एक नई बास्केट बन जाएगी। बहुत ही सुंदर लगता है ये हैंगिंग बास्केट में।
कोलियस को भी हम आसानी से कटिंग से अभी लगा सकते हैं। ये भी हमेशा कटिंग से चल जाता है, बस हमें पानी कम देना है और सैंड मिक्स मिट्टी में इसकी कटिंग लगाइए। इसके आप बहुत सारे पौधे आराम से बना सकते हैं और जब हम कट करते हैं पौधे को तो हमारा पुराना पौधा भी घना होता है। तो कोलियस बेस्ट प्लांट है जिसको हम कटिंग से ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। इसके मैंने काफ़ी सारी कटिंग लगा रखी है और बहुत सारे कोलियस अलग अलग तरह के बालकनी में मैंने लगा रखे हैं। ये कटिंग से लगाए हुए हैं सारे। मनी प्लांट तो बहुत ही आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है, तो मनी प्लांट के ढेरों पौधे आप बना सकते हैं बिल्कुल फ्री में और इसको हम पानी में भी लगा सकते हैं। देखिए ये मैंने अभी एक डेढ़ महीने पहले कटिंग लगाई थी, इसमें मार्बल वाली भी है और ग्रीन वाली भी, और दोनों ही देखिए चल गई हैं। तो बहुत आसानी से चल जाती हैं और एक गमले में अगर आप लगाएँ तो गमले में आप सुंदर लगती हैं, हैंगिंग बास्केट में लगाएँ तो उसमें भी। और ये सेरेमिक पॉट हैं जिनमें मैंने दो तीन महीने पहले ये कटिंग लगाई थी, बहुत सारी एक में ही लगा रखी हैं, तो देखिए कितने अच्छे से चलना स्टार्ट हो गई हैं। एक और ऐसा ही गमला है जिसमें नियॉन वाली मनी प्लांट की कटिंग लगाई थी, वो भी बहुत अच्छे से चल रही हैं अभी। तो मनी प्लांट की कटिंग कभी भी हम लगाएँ हमेशा चलती है और पानी का बस हमें ध्यान रखना है कि कम पानी दीजिए कटिंग्स में, तो बहुत जल्दी ये आपकी कटिंग चलना स्टार्ट हो जाएँगी। जरबेरा को भी हम आसानी से अलग करके नए पौधे बना सकते हैं। जरबेरा बहुत सुंदर फूल वाला पौधा है और इसको अलग करके लगाना बहुत आसान है। जब ये थोड़ा सा बड़ा होता जाता है तो नीचे से ही इसमें इस तरह से कई प्लांट्स निकलते रहते हैं। देखिए इसमें से एक से दो हो गए हैं अभी, तो अभी और ये रहेगा तो तीन चार ऐसे घने हो जाते हैं, तो हम जब चाहें इनको अलग करके अलग पौधे इनके बना सकते हैं। तो बहुत ही सुंदर ये तो पौधा है और अलग करके आपका नया प्लांट बिल्कुल। पोर्चुलाका पर्सलेन भी कटिंग से लगाने के लिए बेस्ट प्लांट है। बस सर्दियों में हम इसकी कटिंग ना लगाएँ क्योंकि सर्दियों में ये पौधा चलता नहीं है। जहाँ पर ठंड ज़्यादा नहीं पड़ती वहाँ पर आप पूरी साल इसकी कटिंग लगा सकते हो आसानी से। अगला पौधा है पीस लिली। पीस लिली को भी हम आसानी से देखिए अलग कर सकते हैं। ये पौधा भी जैसे बहुत दिन तक जब गमले में लगा रहता है तो ऐसे घना हो जाता है और नीचे से देखिए ढेर सारे पौधे निकल रहे हैं। तो इनको हम निकाल के कितने सारे पौधे बना सकते हैं। जितना घना पौधा होगा उतने ही ज़्यादा हमारे पौधे बन जाएँगे। तो बिल्कुल फ्री में हमारे पीस लिली के ढेरों पौधे तैयार हो जाएँगे। एग्लोनिमा का भी कोई भी प्लांट हो, किसी कोई भी वैरायटी हो, आप आराम से कटिंग से अलग कर सकते हैं। इसमें इस तरह से नीचे से भी पौधे निकलते हैं। देखिए ये घना हो जाता है तो अलग करके भी हम इसका प्लांट बना सकते हैं और इसकी यहाँ से नीचे से कटिंग लेकर भी हम नया पौधा बना सकते हैं। ये वाला मैंने देखिए इससे अलग करके ही लगाया था। एक पौधा छोटा सा अभी काफ़ी बड़ा हो गया है ये भी, और इसमें भी एक से अभी दो तीन पौधे बन गए हैं, तो ये भी अभी ऐसे ही घना हो जाएगा। तो देखिए कैसे फ्री में पौधे बन जाते हैं और ये कभी भी हम कटिंग से लगा सकते हैं। ये वाला एग्लोनिमा ये मेरा देखिए कटिंग से मैंने लगाया था, छोटा सा पत्ता भी इसमें अभी निकल गया है और बहुत अच्छे से अभी ये चल रहा है। जो मेन प्लांट है इसका वो ख़राब हो गया और उससे कटिंग लेकर मैंने ये पौधा बनाया था।
स्पाइडर प्लांट को बहुत ही आसानी से अलग करके हम इसके बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। देखिए, इस छोटे से गमले में बहुत सारे स्पाइडर प्लांट के पौधे बन जाएँगे। अलग अलग करके हम आसानी से इनको निकाल के किसी भी गमले में लगाएँ तो बहुत अच्छे और सुंदर पौधे हमारे तैयार हो जाएँगे और इसके रनर्स भी लगते हैं तो उससे भी हम पौधे बना सकते हैं। तो स्पाइडर प्लांट को भी हम आराम से बढ़ा सकते हैं। ये है बेबी टीयर्स। बेबी टीयर्स की कटिंग छोटी छोटी भी आप कहीं भी लगाएँगे आराम से चल जाती हैं। ये बहुत सुंदर हैंगिंग प्लांट है, छोटी छोटी पत्तियाँ होती हैं इसकी। इसके अलावा ये टेंगल हार्ट प्लांट भी कटिंग से बहुत ही ईजी ग्रो हो जाता है, तो ये भी आप कटिंग से कभी भी लगा सकते हो और अपनी बास्केट्स बना सकते हो। इसके बारे में कई बार मैंने बताया है। इसके अलावा ये है हार्ट लीफ प्लांट, जिसको कटिंग से ग्रो करना बहुत आसान है। इसकी जड़ें देखिए कैसे लटक रही हैं लंबी लंबी। इसको हम गमले में भी लगा सकते हैं और बास्केट में भी। और ये है टर्टल वाइन, जिसको आप सभी जानते हैं कटिंग से ग्रो करना कितना आसान है। कभी भी इसकी कटिंग लगाएँ आराम से चलती है। इंडोर प्लांट है ये सभी कटिंग से चलने वाले और परमानेंट है। अगला पौधा है ये टेरोनिया का, जिसको कटिंग से आसानी से हम लगा के और काफ़ी सारे पौधे इसके बना सकते हैं। मैंने इसकी बास्केट्स में भी कटिंग लगाई हैं और बहुत अच्छे से चल रही हैं। तो इस पौधे को आप कटिंग से ज़रूर लगाते रहिए, अगर ख़राब भी हो जाए तो फिर कोई टेंशन नहीं रहती है। इसके अलावा ये फ़न का जो प्लांट होता है, इसको भी आप अलग करके इसके पौधे बना सकते हैं। इसके हर पत्ती के नीचे जड़ होती है, तो इसको निकालिए आराम से, इसके ढेर सारे पौधे आप बना लें और कहीं भी बास्केट में, गमले में आप अलग-अलग करके लगा सकते हो। तो ये ऐसे पौधे हैं जो पक्का कटिंग से चलते हैं और ये सभी ज़्यादातर परमानेंट ही हैं, परमानेंट प्लांट हैं। एक बार लगाइए, लेकर आइए और उसी से ढेर सारे पौधे बनाते रहिए। तो एक बार पैसा खर्च करने की ज़रूरत है, फिर तो बार-बार उन्हीं से आप पौधे बनाते रहेंगे और इनकी कटिंग बिल्कुल पक्का चलती है। कटिंग आप सैंड में लगाइए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मिट्टी मिक्स करते हैं तो बहुत थोड़ी कीजिए और पानी बहुत कम दीजिए, शेड में रखिए और बारिश से बचाइए। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. Bye. जय सिया राम।